वेल्कम टू बीवी न्यूज केट्रिना क्याफ अब मीसेज बन गई है विकी कोशल के साथ केट्रिना ने सुर्क लाल जोडे में उन्होंने साथ पेरे लेकर अपने रिष्टे को नया नाम दिया दोनों की शाधी को लेकर पिछले काफी समय से बज़ बना हुआ था शाधी के बाद दोनोंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी शाधी की ओफिशियल तस्वीरे शेयर की और इस नए रिष्टे के लिए लोगों से आशिरवाद मांगा बोल्यूट की सबसे एडरोबल जोडी वीकी कोशल और केट्रिना कैफ शाधी के बाद हनिमोन के लिए रवाना होंगे केट्रिना क्याफोर वीकी कोशल ने राजस्तान के सवाई माधोपूर में स्तीत सिक्स सेंस स्पोर्ट बरवाडा में अपने परीचोन और दोस्तों की मोजुद की में शाधी की शाधी के बाद जहां में मन आज वापस मुंबे के लिए रवाना होंगे वही केट्रिना क्याफोर वीकी कोशल मुंबे में ग्रुह प्रवेश से पहले मालदीव में अपने हन्मोन के लिए रवाना होंगे मिडिया रिपोर्ट के मुताबिक केट्रिना क्याफोर वीकी कोशल आज यानि शुकरवाद 10 दिसंबर को दोबर साड़े बारा बजे तक कलिना एरपोर्ट पर पहुचेंगे यहां से वहां मुंबे में अपने घर न जाकर सिधा एरपोर्ट से हन्मोन के लिए मालदीव रवाना होंगे साथी आपको बता दे कि केट्रिना के अपने शादी में लाल नहेंगा, जुडा, माथा पट्टी, टीका, नाथ, चोक और निक पीस समेट सभी साज और शुमगार वाली एकसेसरीस पहनी है केट्रिना का रियल प्राइडल लूक, उनके रियल लूक से बेशक, खास और हटके है केट्रिना और विकी कोशल को शादी के बाद फैंस और सेलिब के बदाई देने का सिलसिला जारी है राजस्तान में ग्रैंड वेडिंग करने के बाद कपल मुंबई में रिश्रिप्शन देगा जहां भी टाउन सितारे शिर्कत करेंगे तो दोस्तो इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करें पर इसे लेटिस वीडियो के लिए आज ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें थैंक यू